नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। जयपुर में गहलोत सरकार के मंत्रिमंडल और परिषद की बैठक दो महीने बाद आज आयोजित होगी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में होने वाली इस बैठक में एक दर्जन से ज्यादा एजेंडों पर चर्चा होगी। ज्यादातर मंत्रियों को ऑफलाइन शामिल होने के लिए कहा गया है। बैठक को लेकर मंत्रिमंडल सचिवालय की ओर से सभी मंत्रियों को सूचना दे दी गई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में पहले आज चार बजे कैबिनेट और उसके बाद साढ़े चार बजे मंत्रिपरिषद की बैठक होगी। मुख्यमंत्री के स्वस्थ होने के बाद ये बैठक होने जा रही है। बता दें, इसको काफी अहम माना जा रहा है। बड़ी बात यह है कि इस बैठक पर मंत्रिपरिषद की बैठक वर्चुअल नहीं रखी गई है। मुख्यमंत्री मंत्रियों के साथ सीधे रूबरू होने जा रहे हैं। आपको बता दें कि बैठक में एक दर्जन से ज्यादा एजेंडों पर चर्चा होनी है, जिनमें वित्त विभाग के तीन और डीओपी के दो, एस एल एस जी के एक, महिला बाल विकास के एक सहित अन्य विभागों विभागों के दर्जन से ज्यादा मुद्दे शामिल हैं। सभी मंत्रियों को बैठक में शामिल होने के निर्देश दिए गए हैं। बता दें कि मंत्री परिषद की बैठक में 2 अक्टूबर से शुरू होने वाले प्रशासन शहरों संघ प्रशासन गांव के संघ अभियान को लेकर चर्चा संभव है। विवाद के बाद संशोधन विधेयक पर चर्चा होगी। माना जा रहा है कि जिस तरह से विवाह का अनिवार्य रजिस्ट्रीकरण संशोधन विधेयक 2021 को लेकर विवाद खड़ा हुआ है और सामाजिक संगठन और बुद्धिजीवी वर्ग पर बिल को लेकर विरोध दर्ज कर, करवा दिया है। उसके बाद सरकार मंत्री परिषद की बैठक में इस बिल पर चर्चा कर सकती है। मंत्री परिषद की बैठक में चारग्राह भूमि पर बसी आबादी भूमि के नियमन में आ रही कठिनाइयों पर चर्चा होगी। इसके साथ ही सरकारी नौकरियों में भर्तियों की प्रगति को लेकर भी चर्चा होगी। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने सोमवार को कहा कि एक शिष्य अपने गुरु के मार्गदर्शन और आशीर्वाद से दो कदम आगे रह सकता है। उन्होंने कहा कि एक ग्रह हमेशा यही प्रयास करता है कि हालांकि एक गुरु को भी अपने शिष्य से दो कदम आगे रहना होता है और खुद को सभी गुणों में एक आदर्श रूप में प्रस्तुत करना होता है। एक शिष्य को यह भी महसूस करना चाहिए कि वो अपने गुरु के आशीर्वाद से प्रगति कर रहा है। भागवत ने ये टिप्पणी भीलवाड़ा में एक धार्मिक सभा को संबोधित करते हुए कही है। आपको बता दें कि ये भी कहा है उन्होंने, संतों का कार्य अत्यधिक आत्मधिक है जो हर चीज का आधार है, जबकि हमारा कार्य क्षेत्र मुख्य रूप से भौतिक दुनिया है। उन्होंने कहा कि दुनिया में एक दूसरे के साथ शांतिपूर्वक रहना महत्वपूर्ण है। उन्होंने ये भी कहा कि सनातन धर्म हमें एक दूसरे की मदद करने और आगे बढ़ने का सिखाता है। जो मेरे लिए अच्छा है वो दूसरों के लिए भी अच्छा है। उन्होंने कहा कि सत्य अहिंसा का विचार है। राजस्थान के नागौर जिले के डिगारा में एक नाबालिग लड़की का शव खेत में मिलने से हड़कंप मच गया है। पुलिस ने दुष्कर्म के बाद हत्या की आशंका जताई है। वहीं इस वारदात में शामिल आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है और आगे की कार्रवाई करने के लिए प्रक्रिया जो है वो शुरू हो चुकी है। पुलिस ने दुष्कर्म के बाद हत्या की आशंका जताते हुए कहा है कि इस वारदात में शामिल आरोपी को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई करने के लिए प्रक्रिया पूरी की जा रही है और जल्द ही मामले की मामले में नया खुलासा कर दिया जाएगा। राजस्थान के अलवर जिले में मॉब लिंचिंग का घटना जो है वो सामने आई है। बता दें कि मामला अलवर जिले में बड़ौदा मय पुलिस थाना क्षेत्र के मीना का बास गांव का है। बताया जा रहा है कि यहां 15 सितंबर को 17 वर्षीय दलित नाबालिग की भीड़ ने जमकर पिटाई की। दरअसल युवक बाइक से अपने घर जा रहा था, रास्ते में उसकी बाइक मेव समाज की 10 वर्षीय बच्ची से टकरा गई। इस पर बच्ची के साथ जा रही महिलाओं ने नाबालिग के साथ मारपीट शुरू कर दी। कुछ ही देर में वहां भीड़ इकट्ठा हो गई। नाबालिग के साथ बेरहमी से मारपीट की, की गई थी। आपको बता दें कि मारपीट के गंभीर घायल ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया है। मृतक के परिजनों ने छह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करवा दिया गया है। वहीं बीजेपी ने इस मुद्दे को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से जवाब मांग लिया है। इस मुद्दे पर आपको बता दें कि जानकारी के मुताबिक मृतक 15 सितंबर को मीना का बास गांव से अपने घर भटपुरा जा रहा था। बारिश की वजह से मीना का बास गांव की सड़क से की हालत खराब हो चुकी है। इसी सड़क पर उसकी बाइक 10 वर्षीय बच्ची से टकरा गई थी। इसके बाद भीड़ ने रास्ता रोक लिया और उसके साथ जमकर मारपीट की। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच जो है वो शुरू कर दी है और बच्ची को अस्पताल में भर्ती कराया है। लेकिन जब तबीयत उसकी ज्यादा बिगड़ी तो उसे 16 सितंबर को जयपुर के एक अस्पताल में भर्ती करवाया गया। उपचार के दौरान बच्ची ने देर शाम को दम तोड़ दिया। बता दें कि रविवार दोपहर मृतक के परिजनों और ग्रामीणों ने शव को अलवर भरतपुर मार्ग पर रखकर विरोध भी जताया है। मृतक के परिजनों को 50 लाख रुपए की आर्थिक सहायता और आरोपितों की गिरफ्तारी की परिजनों ने मांग की है।